सिद्धि बुद्धि प्रदे देवी, भुक्ति मुक्ति प्रदायनी, मंत्र मूर्ते सदा देवी, महालक्ष्मी नमस्तुते। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब दोस्तों? आज मैं MaaLaxmi KoPrasanKarne के और MaaLaxmi ki kripa prapti के कुछ ऐसे आसान और ज़रूरी उपायों को बताऊंगी जिसे अपनाकर आप अपने जीवन में सुख, शांति, समृद्धि का निरंतर वास करा सकेंगे। ज़िंदगी में भौतिक सुखों का आधार है धन। अगर आपके पास धन है तो बहुत कुछ आप आसानी से कर सकते हैं और अगर आपके पास धन की कमी है तो आपको अपनी ज़िंदगी में बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इस भौतिकता की दुनिया में धन अगर सब कुछ नहीं है तो भी धन बहुत कुछ है। चौदह रत्नों के साथ माँ लक्ष्मी भी समुद्र मंथन के समय निकली थी। माँ लक्ष्मी की कृपा और आशीर्वाद से ही धन की प्राप्ति होती है। माँ लक्ष्मी ही धन की देवी और भगवान विष्णु की पत्नी हैं। दोस्तों, माँ लक्ष्मी की प्रतिमा में माँ लक्ष्मी का एक मुख और उनके चार हाथ दर्शाए जाते हैं। माँ लक्ष्मी का एक मुख एक लक्ष्य का प्रतीक है और माँ लक्ष्मी के चार हाथ चार प्रकृतियों के प्रतीक होते हैं। ये चार प्रकृतियाँ कौन-कौन सी होती हैं? ये चार प्रकृतियाँ हैं दूरदर्शिता, दृढ़ संकल्प, श्रमशीलता और व्यवस्था। माँ लक्ष्मी अतिशीघ्र प्रसन्न होने वाली देवी हैं और नाराज भी बहुत जल्दी होती हैं। इसीलिए MaaLaxmi ki Puja में कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। माँ लक्ष्मी की पूजा से पहले भगवान गणेश की आराधना जरूरी होती है। माँ लक्ष्मी उस घर में ही वास करती हैं जिस घर में भगवान विष्णु की पूजा की जाती है, इसलिए MaaLaxmi ki Puja भगवान विष्णु के साथ ही करनी चाहिए। माँ लक्ष्मी की पूजा से सिर्फ धन और वैभव ही नहीं, मान सम्मान, यश, सुख, शांति, समृद्धि, दाम्पत्य सुख और आरोग्यता की भी प्राप्ति होती है। ज्योतिष में शुक्र ग्रह से इनका संबंध माना जाता है। MaaLaxmi ki kripa prapti के लिए आप अपने घर को हमेशा साफ सुथरा और व्यवस्थित रखें। स्वयं की स्वच्छता पर भी ध्यान देना चाहिए। रोज स्नान करें और स्वच्छ वस्त्र पहनें। MaaLaxmi ki kripa चाहने वाले लोगों को औरतों का सम्मान करना चाहिए, क्योंकि जो लोग औरतों का सम्मान नहीं करते, माँ उन पर कभी भी प्रसन्न नहीं होती हैं। माँ लक्ष्मी की पूजा में कुछ नियमों का ध्यान रखना चाहिए। यदि नियमों का पालन न किया जाए तो माँ लक्ष्मी नाराज हो जाती हैं। माँ लक्ष्मी के उस तस्वीर की पूजा करनी चाहिए जिसमें माँ लक्ष्मी गुलाबी कमल पर बैठी हों और उनके हाथों से धन की वर्षा हो रही हो। माँ लक्ष्मी की पूजा सफ़ेद या गुलाबी वस्त्र पहनकर करनी चाहिए। माँ लक्ष्मी की पूजा का सर्वोत्तम समय मध्य रात्रि का होता है। गोधूली की बेला भी माँ लक्ष्मी के पूजा के लिए सर्वोत्तम मानी गई है। माँ लक्ष्मी की पूजा में सफ़ेद रंग का भोग चढ़ाएं, जैसे कि मिश्री के दाने या गाय के दूध में बनी खीर।
माँ लक्ष्मी की पूजा में लाल रंग की बत्ती और घी का प्रयोग करना चाहिए। दिए को जलाकर माँ के तस्वीर के दाईं ओर रखें। फूलों को माँ के सामने रखें। धूप, अगरबत्ती या धुएं वाली चीज़ों को माँ के बाईं ओर रखें। माँ लक्ष्मी के मंत्रों का जप स्फटिक की माला या कमल गट्टे की माला से करनी चाहिए। माँ लक्ष्मी की पूजा में तुलसी पत्ते या तुलसी मंजरी का प्रयोग नहीं किया जाता है। माँ लक्ष्मी को हाथ जोड़कर प्रणाम नहीं करना चाहिए, बल्कि भिक्षुक अवस्था में दोनों हाथों को फैलाकर या आंचल को फैलाकर माँ से अपनी मनोकामना की पूर्ति, धन की प्राप्ति, मान सम्मान की प्राप्ति के लिए भक्ति भाव के साथ प्रार्थना करनी चाहिए। पूजा पूर्ण होने के बाद माँ से जाने अनजाने में हुए भूलों के लिए क्षमा प्रार्थना ज़रूर करनी चाहिए। माँ लक्ष्मी अति शीघ्र प्रसन्न होने वाली, भक्त वत्सल, दया स्वरूपा, कृपालु और दुखों का नाश करने वाली देवी हैं। आस्था, विश्वास के साथ कुछ नियमों का पालन करते हुए पूर्ण भक्ति भाव के साथ अगर आप सभी भी माँ लक्ष्मी की पूजा करेंगे तो माँ अति शीघ्र प्रसन्न होकर आप सभी की सभी मनोकामनाओं को पूर्ण कर आपके जीवन को खुशियों से ओत-प्रोत कर देंगी। दोस्तों, अगर आप सभी को मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए। आपके लाइक्स मुझे बहुत ही मोटिवेट करते हैं। और अगर अब तक आपने मेरे चैनल AkhandGyan को Subscribe नहीं किया है तो इसे Subscribe करें, साथ ही बेल बटन को भी प्रेस कर दें, जिससे मेरे नए आने वाले वीडियो के अपडेट्स और नोटिफिकेशंस आपको आसानी से मिल सकेंगे। Thanks for watching.